है ना, इस तरह के थे क्वेश्चन जिनमें y अपॉन एक्स था, इनमें x अपॉन वाई आ रहा है। तो इस तरह के अगर क्वेश्चन आते हैं तो इनमें हम x upon y equal to v मानेंगे। इस तरह के क्वेश्चन अगर आते हैं तो इन्हें x upon y equal to v लेंगे। और अब जैसे हम x के रेस्पेक्ट में करते थे या y के रेस्पेक्ट में करेंगे, या x इक्वल टू क्या लिख लेंगे, वी वाई, ठीक है, वहाँ y upon x equal to v लिखते थे, यहाँ x और x equal to v y। अब इसका डिफरेंशियल करेंगे y के रेस्पेक्ट में, तो d x over d y, y के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं। First function differential of second, y का वन हो गया, प्लस सेकंड फंक्शन y और इसका डिफरेंशियल v का d v over d y, ऐसे लिख लेंगे। अच्छा, इसको जो है हम एक काम करें, इसको उधर लेके जाओ पहली तरफ, और one plus e to the power x over y d x equal to minus e to the power x upon y one minus x over y d y, ठीक है। अब डी वाई को इसके डिवाइड में लेके आएंगे तो d x over d y equal to minus, और ये हो गया one minus x upon y e to the power x upon y, ठीक है, और ये डिवाइड में आ जाएगा one plus e to the power x upon y, ठीक है, ये आ गया d x over d y, ये ले लिया हमने।
D x by D Y की value
अब इन्हें यहाँ से रिप्लेस कर लेंगे, ये जो वैल्यूज हमने ली हैं, d x over d y की वैल्यू है ये v plus y d v over d y equal to minus, है ना, और इनकी वैल्यू रखेंगे यहाँ पे वन माइनस कितना v हो जाएगा एक्स अपॉन वाई, और ये e to the power v हो जाएगा, और डिवाइड में one plus e to the power v हो गया, ठीक है।
V plus Y
अब इस v को उधर ले जाएंगे हम, v को उधर ले जाओ तो y d v over d y equal to minus one minus v e to the power v over one plus e to the power v और माइनस we, ठीक है। इस तरह से v को हम उधर ले गए और one plus e to the power v तो आ गया एलसीएम, और इधर ये माइनस है, माइनस को अंदर लेंगे, माइनस ये e to the power v की इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगी, e to the power v और इसमें मल्टीप्लाई होगी, प्लस हो जाएगा ये v e to the power v, फिर इसकी इसमें मल्टीप्लाई होगी माइनस के v, है ना, और फिर इसमें होगी minus v e to the power v, ठीक है। और अब ये कैंसिल हो जाएंगे, एक प्लस एक माइनस। अब ये क्या आ गया, माइनस we और minus e to the power v over one plus e to the power v, y d v over d y. क्या करोगे, इसमें से माइनस साइन कॉमन लो, तो ये आ जाएगा v plus e to the power v over one plus e to the power v और y d v over d y, ठीक हो गया। अब v वाले एक साइड और y वाले एक साइड, तो इसको हम इधर ले आएंगे, ये हो जाएगा one plus e to the power v, ये ऊपर जाएगा इधर, ये नीचे आ जाएगा, v plus e to the power v equal to minus d y ऊपर चला जाएगा इधर ये, और y नीचे आ जाएगा, और फिर इसका इंटीग्रेशन करेंगे, ठीक है, और प्लस एक कांस्टेंट लेंगे। अब कांस्टेंट कैसे लिया जाएगा ये मैंने बताया था, अगर सारे लॉग में आ रहे हो तो लॉग में ले लेना है तुम्हें, ठीक है ना। अच्छा इसका करो, देखो इसका डिफरेंशियल ऊपर आ रहा है, v का वन और इसका डिफरेंशियल ये, और साथ में यहाँ डी वी है ही, तो ये आ गया log v plus e to the power v, इधर माइनस के log y और प्लस एक ले लेंगे हम कांस्टेंट log c। ये माइनस में है ये प्लस में है, तो c अपॉन वाई हो जाएगा, है ना, और ये log से ये log cancel हो जाएगा, तो v plus e to the power v equal to c upon y. अब v की वैल्यू रख देंगे हम, क्या मानी थी हमने v की वैल्यू बताओ, हैं, x अपॉन वाई ये हो गया, और plus e to the power x upon y और equal to c upon y. Y से सारे में मल्टीप्लाई कर देंगे, तो y से मल्टीप्लाई करने पर आ जाएगा x plus y e to the power x upon y equal to c। ये इसका आंसर आ गया। ये पहले इसे हम इसे उधर ट्रांसफर करें dx वाले को, तो हम लिखेंगे क्या, x plus y d y equal to, ये उधर जाएगा तो माइनस और x minus y d x, ऐसे लिखेंगे। फिर ये dx इसके डिवाइड में आ जाएगा, d y by d x equal to minus x minus y over x plus y, ये लिख देंगे। अब चाहो तो इस माइनस को अंदर भी ले लो, तो ये अंदर जाके क्या हो सकता है, ये माइनस वाई जो प्लस में हो जाएगा और एक्स प्लस वाला माइनस में हो जाएगा, ये अंतर पड़ सकता है। फिर ये होमोजीनियस है, देखो y की डिग्री वन, इसकी डिग्री वन, इसकी डिग्री वन, इसकी डिग्री वन, तो होमोजीनियस है, समघात है ना। जब समघात वाला ये सवाल है तो हम क्या करते हैं इसमें y equal to v x. अब निकालेंगे d y by d x, क्या हो जाता है, X d v by d x रखो इसमें, तो ये हो जाएगा v plus x d v by d x equal to, ये यहाँ पर रखो y equal to v x minus x over x plus y का मान we x, ऐसे रख दिया हमने। अब x ऊपर से कॉमन आ गया तो v minus one और x नीचे से कॉमन आ गया तो वन प्लस v या v plus one एक ही बात है। अब ये x है, ये x cancel हो गया, इस v को उधर ट्रांसफर कर देंगे हम, तो x d v by d x equal to v minus one over v plus one और माइनस के v, ये v इधर ले गए हम, ठीक है ना, v यहाँ ले गए। अब इसमें v plus one तो नीचे आ गया हमारा एलसीएम, और इनके मल्टीप्लाई करो v minus one और v की इसमें तो माइनस we square और फिर इसमें तो माइनस के v। अब माइनस we और प्लस we cancel हो गए, ठीक है,
Minus one.
Minus one minus v square बचेगा, इसमें से माइनस साइन कॉमन ले लेंगे तो x d v by d x equal to minus sign common ले लिया तो ये वी स्क्वायर प्लस वन आ गया और डिवाइड में आ गया we plus one. We वाले अलग और एक्स वाले अलग कर लेंगे तो v को इधर ले जाएंगे, ये हो जाएगा v plus one, ठीक है ना, ये ऊपर चला गया इधर और वी स्क्वायर प्लस वन नीचे आ जाएगा फिर, तो ये हो गया v square plus one equal to ये माइनस है और डी एक्स ऊपर इधर और एक्स नीचे आ जाएगा और इसका इंटीग्रेशन कर लेंगे और प्लस एक कांस्टेंट लिखेंगे, लेकिन अभी रुक जाते हैं, कांस्टेंट देखना पड़ेगा ना कैसे लिखा जाए। अच्छा अब इसमें देखो, इसे हम अलग अलग करते हैं, v over v square plus one और plus one over v square plus one, ठीक है, दोनों को अलग अलग कर लिया। D v d v equal to इसको लिख लेंगे माइनस के log x आ गया ये तो, और प्लस एक कांस्टेंट log में लिखो क्योंकि सारे log में आने वाले हैं। अच्छा
Nine six. अरे उठाना।
देखो अब इसका जो डिफरेंशियल है ये ऊपर आ रहा है, we square का क्या आएगा टू we, one का जीरो, तो वन का जीरो तो है नहीं, चलो ठीक है, वी स्क्वायर का टू we आना चाहिए तो टू से इसे मल्टीप्लाई डिवाइड कर लो, ये हो गया इतना। अच्छा अब और इसे करो सोल्व, क्या हो जाएगा इसका log
V square
v square plus one आ गया ये, और ये इसका बताओ क्या होगा tan inverse we, ठीक है बिल्कुल।
tan
और इधर log क्या लिखोगे इसे सी अपॉन एक्स हो गया। अब चाहो तो log वालों को एक साइड कर लो, वैसे तो सारे एक साइड भी कर लो तो भी इसमें नहीं है क्योंकि टेन जो है ना अलग बन गया। अच्छा अब इसमें v की वैल्यू रख लो, क्या लिखोगे Y upon x, तो लिखो y square upon x square और plus one plus tan inverse v की वैल्यू रखो, क्या थी वाई अपॉन एक्स और इक्वल टू, इसे चाहे तो अलग अलग रखो क्योंकि हमें जो है ना ये लोग सी लिखें या सी लिखें, इसे सी ही लिखो, सी ही लिखो क्योंकि हमें वैल्यू निकालनी है इसकी।
Y upon
अगर वैल्यू ना निकालनी होती तो हम ऐसे लिख देते, इसे सी ही लिख लिया। अब देखो ये रखना है, एक्स की वैल्यू वन, वाई की वैल्यू वन, इसे रखो इसमें, तो रखेंगे इसे क्या हो जाएगा ये वन बाई टू लॉग, ये भी वन ये भी वन, दोनों तो वन और plus one plus tan inverse कितना ये वन, वन अपॉन वन।
वन
चलो इधर लॉग वन और प्लस सी, ठीक है, इसको अलग अलग करते ना हम करने के लिए, तो माइनस लॉग एक्स था ना ये,
तो भैया इसे लॉग सी को तो सही करना आपने। हाँ भैया।
चलो माइनस लॉग वन हो गया ये, और इसे लॉग सी अलग और लॉग एक्स अलग, तो माइनस लॉग एक्स और प्लस सी। अब इसमें देखो लॉग वन की वैल्यू जीरो, तो ये तो जीरो रख दोगे, और टेन इनवर्स वन कितना होता है
Pi by
पाई बाई फोर, इसे रखो, ये कितना हो गया टू, ठीक है ना, तो ये हो गया one by two log two
one plus one two और लॉग टू की value
plus pi by four और इक्वल टू बचा सी। तो ये सी की वैल्यू आ गई निकल के, ठीक है, ये सी की वैल्यू आ गई निकल के, और इस सी की वैल्यू को हम यहाँ पर रख लेंगे, जहाँ से हम रखना शुरू किया था यहाँ पे सी की वैल्यू रख लेंगे, और ये सारे हमने सोल्व कर ही लिए हैं। करेंगे हम इसे ना थोड़ा सा सोल्व यहाँ पे कर लो इसे, ये हो सकता है यहाँ, इसे लिख लेंगे हम वन बाई टू लॉग, ये एक्स यहाँ चला जाएगा, y square plus x square और अपॉन एक्स स्क्वायर, ये tan inverse y upon x है और equal to minus log x है ये,
कर रहा y square plus x square upon x c की value
और सी की वैल्यू ये थी हमारी, हाँ log two one by two log two और प्लस पाई बाई फोर, ये हमारी सी की वैल्यू हमने रख ली है।
log two plus pi by
और इसको देखो अगर तुम करोगे तो इसे ऐसे तो लिखेंगे one by two log x square plus y square और minus minus one by two log x square, ठीक है ना, जो डिवाइड में होता है उसे ऐसे माइनस में लिख लेते हैं। अच्छा, और plus tan inverse y upon x equal to minus log x plus one by two log two और प्लस पाई बाई फोर। अब देखो आगे कैसे करोगे इसे तुम, ये one by two log X square plus y square minus, देखो ये जो पावर है ये मल्टीप्लाई में आ जाएगी, तो one by two low two multiply में टू लॉग एक्स, समझो ये कैसे कर रहे हैं हमें, और plus tan inverse y by x equal to minus के log x
Y plus one by two log two
plus one by two log two plus pi by four. इन्हें सबको इधर ले आओ, ठीक है, सबको इधर लेके आओ इन्हें, क्या होगा देखो, ये टू से टू कैंसिल हुआ, यहाँ कितना बचा है माइनस लॉग एक्स, और ये माइनस लॉग एक्स दोनों कैंसिल। अच्छा अब ये क्या बचा है, One by two log x square plus y square, और ये जो टू इसको भी इधर ले आओ, minus one by two log two और plus tan inverse y upon x और minus pi by four equal to zero.
one by two.
अब अगर तुम ज़्यादा इसे और सोल्व करते हो, वन बाई टू कॉमन आ जाएगा यहाँ, और ये जो माइनस का टू है इसकी डिवाइड में आ जाएगा, ठीक है, इसे डिवाइड में लेकर आओ, तो ये आ गया one by two log x square plus y square divide by two और plus tan inverse y upon x minus pi by four equal to zero. तो ये आ गया इसका आंसर।